हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं market व्यू के बारे में एंड कुछ मेजर स्टॉक्स के बारे में जो कि मुझे काफ़ी सही लग रहे हैं आने वाले टाइम के लिए और कुछ अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में। तो बने रहिए इस वीडियो में, स्टार्ट करते हैं। और एक सबसे मेन बात देखिए, आप वीडियो देखना स्टार्ट कर रहे हैं तो केवल और केवल इस चीज़ के लिए मत देखिए कि मैं आपको ये बताऊंगा कि market यहाँ से ऊपर जाएगी, ऊपर नीचे जाएगी। आप प्रॉपरली देखेंगे ना, चीज़ों को समझेंगे तो आपको ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। तो मेरा आपसे यही रहेगा कि देखिए आप प्रॉपर वीडियोज़ को देखिए, समझिए और फिर उसके बाद कोई भी डिसीजन लीजिए। तो हम सबसे पहले देख लेते हैं Nifty के चार्ट के लिए। ये हमारी रही वॉच लिस्ट nifty 50। तो अभी nifty 50 का चार्ट देखेंगे, प्रॉपर कंसोलिडेशन चल रहा है जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था। और फिर दूसरी सबसे मेन चीज़ जो देखिए मैंने आपको बताई थी कि यहाँ से अगर ये ब्रेकआउट होता है तो हमें जो टारगेट मिलेगा वो ये वाला मिलेगा, वो टारगेट आज अचीव हो गया है। और फिर दूसरा जो सप्लाई जोन था ये वाला, जो भी मैंने आपको प्रीवियसली डिस्कस किया था, देखिए उस सप्लाई जोन से किस टाइप से सेलिंग दिखी है आज आपके लिए। तो आपको सेलिंग भी प्रॉपर दिखी है और कंसोलिडेशन भी प्रॉपर दिखा है आज। आ, तो अभी के लिए market में अगर बताऊं तो देखिए ये प्रॉपर जो भी स्ट्रक्चर बन रहा है ना वो एक ब्रेकआउट जैसा बन रहा है। अब ये एरिया जो भी था फ्रेश था, अब वो भी टेस्टेड हो गया है। तो अभी यहाँ तक तो रोकने के लिए कुछ भी नहीं है। अब यहाँ से अगर ये ब्रेकआउट होता है तो सबसे पहला जो लेवल हमें देखने के लिए मिलेगा वो एक लेवल ये देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पर market रुक सकती है। फिर सेकंड लेवल ये मिलेगा, यहाँ जो market थोड़ा बहुत सेलिंग दे सकती है। और उसके बाद ये ऊपर जो ट्वेंटी थाउजेंड का लेवल है वो वाला लेवल। तो आप इन लेवल्स को रडार पे रखिए। और ये जो भी लेवल्स है देखिए आपको जब ही ट्रेड करने हैं जब आपको स्टॉक्स में भी अपॉर्चुनिटी सेम सेम टाइम पर मिलती है। सपोर्टेड यहाँ पर पहुँची market, Nifty यहाँ पर पहुँची और उसी टाइम पे रिलायंस में भी यहाँ पर सप्लाई जोन दिख रहा है आपके लिए और कुछ मेजर बैंक में भी दिख रहा है जिसका जो हाई वेटेज रखते हैं। तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आप इसको ट्रेड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको ट्रेड नहीं करेंगे। तो अभी मोटा मोटा अगर मैं बताऊं तो आप इन लेवल्स को अपने चार्ट पे अप्लाई कर लीजिए, जिससे कि आपको समझ आएगा कि ये कैसे हमें ट्रेड करने हैं। अभी मैं आपको ये आगे भी बताता हूँ कि देखिए जब आप ये चीज़ें करेंगे ना तो क्या क्या इनके बेनिफिट मिलेंगे। तो अभी हम इसके बाद रिलायंस का चार्ट देख लेते हैं। तो अभी रिलायंस का चार्ट अगर हम देखें तो देखिए रिलायंस आज पॉजिटिव क्लोज हुआ है। आ, market आज थोड़ा बहुत मतलब market में फ्लैट क्लोजिंग हुई है, बट रिलायंस थोड़ा पॉजिटिव क्लोज हुआ है पॉजिटिव नोट पर। अभी रिलायंस में देखिए यहाँ अगर देखेंगे तो यहाँ तक तो रोकने के लिए कुछ नहीं दिख रहा है। तो रिलायंस बुलिश है अभी भी, जैसा मैंने कल बोला था रिलायंस अभी भी बुलिश है। और छोटे मोटे डिमांड जोन की बात करें तो देखिए अभी एक मैं जो बोल रहा था कल की एक डिमांड जोन ये बन सकता है, अब देखिए वो डिमांड जोन बन चुका है। तो ये जो भी चीज़ें देखिए आप अगर एनालाइज करेंगे ना तो आपको प्रॉपर समझ आएगा कि यार कैसे चीज़ें वर्क कर रही हैं। अभी मैंने कल आपको पहले ही बोल दिया था कि यहाँ डिमांड जोन बन सकता है और देखिए आज वही चीज़ें हुई हैं। तो बस ये केवल और केवल एनालिसिस के बेसिस पे चीज़ें हैं। अभी अगर बात करें तो देखिए यहाँ तक तो रोकने के लिए कुछ भी नहीं है। रिलायंस में अगर बात करें तो 2425 तक रोकने के लिए कुछ भी नहीं है, तो यहाँ तक तो बुलिश है काफ़ी ज़्यादा। अब बात कर लेते हैं bank Nifty के बारे में।
तो bank Nifty देखिए प्रॉपर जैसे Nifty में कंसोलिडेट टाइप हो रहा था ना कुछ टाइम पहले, अभी मैं बोल रहा था कि ब्रेकआउट टाइप हो सकता है Nifty में, वैसे ही देखिए रिलायंस में ये चीज़ें बढ़ती जा रही हैं। अभी आप इसको देखेंगे तो बिल्कुल एक कंसोलिडेट करने के बाद एक ट्रेंड लाइन टाइप का स्ट्रक्चर बन रहा है, जो कि डिमांड जोन सप्लाई जोन के बेसिस पे ही बन रहा है, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया। हम ये नहीं कि देखिए ट्रेंड लाइन बन रही है, ये पैटर्न बन रहा है, उसके बेसिस पे ट्रेड वगैरह नहीं करते। तो अभी आप इसको देखेंगे इसमें वो चीज़ें हो रही हैं। अभी एक चीज़ और जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि अभी इसमें जो भी पहला प्रीवियस डिमांड जोन था उसके रिएक्शन से एक न्यू डिमांड जोन बना है। अगर ये सपोर्टेड ब्रेकआउट देता है इसके ऊपर यहाँ तक, तो इस डिमांड जोन को हम ट्रेड करेंगे और यहाँ पर हमें इसको काफ़ी ज़्यादा इसके बेनिफिट भी मिलेंगे। लेकिन अभी के लिए ये नॉन ऑथेंटिक रहेगा हमारे लिए, क्योंकि इसका कोई अचीवमेंट नहीं है अभी, क्योंकि अभी ये ऑलमोस्ट सप्लाई जोन में ही पहुँचा है। अब ये सप्लाई जोन को तोड़ के ऊपर जाता है यहाँ तक, तो हम इसको आने वाले टाइम में ट्रेड करेंगे। तो आप इसको भी मार्क करके रखिए। और अभी के लिए रिलायंस bank Nifty देखिए बहुत ज़्यादा सॉलिड लग रही है, एटलीस्ट यहाँ तक के लिए सॉलिड लग रही है। जैसा कि मैं प्रीवियसली बोलता आया हूँ, bank Nifty सॉलिड लग रही है, अगर यहाँ से चलना स्टार्ट करती है तो एटलीस्ट यहाँ तक जाएगी जाएगी। बात कर लेते हैं कुछ स्टॉक्स के बारे में, जैसे कि H D F C bank. तो H D F C bank देखिए डेली टाइम फ्रेम पर एक ग्रीन कैंडल काफ़ी अच्छी बनी है, गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद काफ़ी पॉजिटिव नोट पे क्लोज हुआ है। और अभी देखिए ये भी काफ़ी बुलिश लग रहा है, जैसा कि मेरे को Bank Nifty लग रही है वैसे ही ये बुलिश लग रहा है और ये काफ़ी आपको अच्छा मूवमेंट दे सकता है आने वाले टाइम में। आ, इसकी हम छोटे टाइम फ्रेम में सप्लाई जोन देख लेते हैं, जो कि मेरे को विजिबल है, वो अप्रॉक्सीमेट 1540 के आसपास है। तो 20 पॉइंट का मूवमेंट यहाँ पर भी है, काफ़ी सही। बात कर लेते हैं आईसीआईसीआई बैंक की। तो आईसीआईसीआई बैंक देखिए डिमांड जोन में आने के बाद कंसोलिडेट कर रहा है, ये काफ़ी बुलिश लग रहा है अभी बैक टू बैक। ये देखिए आप रिजेक्शन दिख रहा है नीचे से, तो ये काफ़ी बुलिश लग रहा है, इसमें भी काफ़ी अच्छी कैंडल आपको आने वाले टाइम में देखने के लिए मिल सकती है। बात कर लेते हैं एक्सिस बैंक की। तो एक्सिस बैंक भी सेम स्ट्रक्चर है, ये भी काफ़ी बुलिश लग रहा है। बात कर लेते हैं कोटक बैंक एसबीआई की। तो एसबीआई देखिए ये कंसोलिडेट टाइप कर रहा है, अगर ये नीचे आ जाता है यहाँ पर, यहाँ तक आ जाता है तो देखिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। और बाकी ये अभी भी इतना ज़्यादा बेरिश नहीं कह सकते इसको कि ये बहुत ही ज़्यादा बेरिश हो, इसमें भी रिजेक्शन आपको देखने के लिए मिल रहा है। तो ओवरऑल इन चीज़ों को देखेंगे आप तो काफ़ी सही लग रही हैं। अभी हम कुछ स्टॉक्स को डिस्कस कर लेते हैं जो कि काफ़ी सही लग रहे हैं मुझे आने वाले टाइम में ट्रेड करने के लिए। तो बात कर लेते हैं सिप्ला के बारे में। अभी देखिए सिप्ला आज आठ परसेंट गिरा है। अब I don't know क्या न्यूज़ थी, क्या चीज़ें थी, मुझे उसका कोई भी अंदाज़ा नहीं। जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ वो चीज़ आप ये देखिए कि यहाँ पर ये बिल्कुल ऑल टाइम हाई से आ रहा है, ना कोई प्रीवियसली सप्लाई जोन है, ना ही कुछ है ऐसा। डेली टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो डेली टाइम फ्रेम पर एक ये एरिया है, यहाँ से एक प्राइस बाइंग इनिशिएट हुई और जो कि ऑल टाइम हाई के आसपास पहुँची। बट अभी एक इसमें जो दिक्कत है वो ये है कि ये आठ परसेंट का सेलिंग प्रेशर एक ही दिन में, मतलब आठ परसेंट स्टॉक एक ही दिन में गिर रहा है, तो थोड़ा सेलिंग प्रेशर तो है। ये कैंडल अपने आप में ही बता रही है कि यहाँ पर सेलिंग प्रेशर काफ़ी तगड़ा है। लेकिन जो एरिया है ये भी काफ़ी ठीक है। तो अगर मैं इसको छोटे रिस्क के लिए बताऊं तो देखिए ये जो एरिया है आप इसको 125 मिनट के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर आप ट्रेड कर सकते हैं इसको। ये एरिया पूरा सपोर्ट का काम करेगा, काफ़ी अच्छा डिमांड जोन का काम करेगा, क्योंकि प्रीवियसली भी देखिए यहाँ से ही बाइंग इनिशिएट हुई, फिर दोबारा यहाँ आता है, फिर ऊपर गया है। तो अभी के लिए ये 10 पॉइंट का स्टॉप लॉस है और इसको आप एनालाइज कीजिए और ऑब्जर्व कीजिए कि ये वर्क करता है नहीं करता है। अगर ये वर्क करता है तो काफ़ी अच्छा रिस्क रिवॉर्ड आपको देगा। और इससे अलग कुछ और भी स्टॉक्स जो कि बुलिश लग रहे हैं काफ़ी, मैंने प्रीवियसली भी बोला था कि Nifty मीडिया मुझे काफ़ी बुलिश लग रहा है, तो अभी हम उसको भी डिस्कस कर लेते हैं, थोड़े स्टॉक्स को भी उसके। तो Nifty मीडिया ये रहा हमारा, और Nifty मीडिया का अगर चार्ट आप देखेंगे डेली टाइम फ्रेम पर तो देखिए बिल्कुल एक बॉम्ब जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा है मेरे को कि ये फटेगा। तो आप इसको, ये जो स्ट्रक्चर था वो तो मैंने पहले ही डिस्कस किया था। और कुछ स्टॉक्स जैसे कि हैथवे, ये स्टॉक देखिए, अगर देखिए एक तो ये डिमांड जोन जो भी मैंने मार्क कर रखा है, अगर आपको इसमें एंट्री मिलती है तो आप इसमें एंट्री ले लें इस चीज़ के लिए, और अदरवाइज़ ये यहीं से फटता है तो काफ़ी अच्छा मोमेंटम आपको देखने के लिए मिलेगा आने वाले टाइम में। और भी कुछ स्टॉक्स की बात कर लेते हैं जैसे डिश टीवी, तो देखिए डिश टीवी काफ़ी सही लग रहा है, इसमें प्रॉपर स्टडीज़ हमारी की हुई हैं ऑलरेडी। और इससे अलग आप जो भी स्टॉक्स को देखेंगे ना इसमें वो काफ़ी बुलिश लग रहे हैं। जैसे देखिए ये, अब इसमें डिमांड जोन ये हमारा अलर्ट लगा हुआ था, बिल्कुल देखिए ओपनिंग होती है, ओपनिंग के बाद ये थोड़ा ही ऊपर से चल जाता है। तो अगर थोड़ा डिमांड जोन में एंट्री मिलती, ये अलर्ट हमारा ट्रिगर होता तो डेफिनेटली हम इसमें एंट्री करते। और हर जगह आप देखिए एंट्री नहीं कर पाओगे, कहीं ना कहीं आपकी मिस होंगी एंट्री, तो ये भी वही वाला केस है। लेकिन ये इसमें एक जो स्टॉक था झील वाला, वो आप देखे ही कि आपको देखो मतलब जो भी मैंने बताया था प्रीवियसली काफ़ी अच्छा मूवमेंट है उसने हमें दिखाया। बात कर लेते हैं नेटवर्क 18 की, तो नेटवर्क 18 तो आपको याद होगा डेफिनेटली कि इसको मैंने कितने नीचे से आपको बताया था, ये काफ़ी अच्छे से बताया था मैंने अप्रॉक्सीमेट इस पॉइंट ऑफ टाइम पे सिक्सटी थ्री रुपीज़ पर। अब ये सिक्सटी थ्री रुपीज़ से ऑलमोस्ट आपका एट्टी एट रुपीज़ पहुँच गया। तो ये जो मोमेंटम आपको मिलता है वो डिमांड जोन और सप्लाई जोन के बेसिस पे ही मिलता है। तो ये जो भी मोमेंटम है आप इनको ऐसे ही ऑब्जर्व कीजिए जो भी मैंने लेवल्स बताए हैं, और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए और लाइक करिए। अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो प्रीवियसली आप इसको रिवाइंड करके देख सकते हैं, और अगर आपको ज़्यादा लग रहा है कि मैं स्लोली बोल रहा हूँ तो आप इसको वीडियो को तेज़ करके भी देख सकते हैं। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो काफ़ी सही लगी है और आपको कुछ समझ आया है तो आप डेफिनेटली मुझे एक कमेंट करके बता ही सकते हैं। और thank you.